हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में। और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन में फ़्लिपकार्ट के एप्लीकेशन में आपको कुड नॉट लोड करके इस तरीके से एरर आता है, कुड नॉट लोड कंटेंट करके, तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूं कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको इसको ठीक करना है। तो ये जो प्रॉब्लम होती है वो आपके फ़ोन में अगर इंटरनेट कनेक्शन का प्रॉब्लम है, आपके फ़ोन में इंटरनेट नहीं है, तब गाइज़ आपको ये प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन का नेटवर्क को चेक कीजिए कि आपके फ़ोन में नेटवर्क सही से चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ओके, तो उसके बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपने फ़ोन में एक सेटिंग करनी है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या सेटिंग करनी है। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करिए। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है और गाइज़ यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आता है एप्लीकेशन का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे गाइज़ आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे आपको फ्लिपकार्ट लिख के सर्च करना है। तो जैसे ही आप फ्लिपकार्ट लिख के सर्च करेंगे तो ये जो एप्लीकेशन है वो आएगा, तो आप उसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आता है रेस्ट्रिक्ट डाटा यूसेस का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको वाईफाई और मोबाइल डाटा का ऑप्शन आएगा, तो आप इन दोनों को इस तरीके से सेलेक्ट करके इसको ओके कर लीजिए। तो अगर आप इसको जो है सेलेक्ट नहीं करेंगे तो ये जो एप्लीकेशन है वो आपके फ़ोन का डाटा यूज़ नहीं कर पाएगा और आपके फ़ोन में बार-बार जो है नेटवर्क एरर करके प्रॉब्लम आता है। ओके, तो आप इसको जो है सेलेक्ट कर लीजिए और ओके कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन परमिशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे वन बाई वन सारे के सारे परमिशंस अलाउ कर लेनी है। तो आप सिंपली से यहाँ पे परमिशन को अलाउ कर दीजिए। जितने भी यहाँ पे परमिशन दिखाई दे रही हैं सारे के सारे परमिशंस को आप अपने फ़ोन में अलाउ कर लीजिए। उसके बाद गाइज़ आपको कोई भी एरर का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।